संभल में अवैध शास्त्र फैक्टरी का हुआ भंडा फोर्ड फारी मात्रा में बन रहे थे अवैध हत्यार यूपी की जिला संभल में पुली सधीक्षक यमुना प्रसाद और अपर पुली सधीक्षक आलोग जैस्वाल के निर्देश के बाद अवैध शास्त्रों के खिलाफ चेकिंग अभियान चलाया गया जिसमें मुक्विर की सूचना पर ग्राम हरफरी के जंगल में बन पड़ी म जैन्था फेक्टरी अवैध शस्त्रों को बनाते हुए एक यूवक गिरफतार किया गया जिसके पास से 13 शस्त्र, 7 कार्टूस और 1 खोका बरामत किया गया अभियुक काफी समय से अवैध शस्त्र बना रहा था और साल 2018 में भी अवैध शस्त्र बनाने के चलते जेल जा अवैध शस्त्रों के विरुद अवैध शस्त्रों के विरुद अवियान चलाया जा रहा है इसी क्रम में आज दो सब्सक्राइटी दो नत खाना चेत्रों में एक संबल खाना चेत्र में घणाजी खाना चेत्र में पढ़ई गया जा रहा था जिसका प्रयोग आवे से संभल में अपराधी पकड़े गए हैं जिसमें ये दानी जो अपराधी था वो सब्सक्राइब चलाता था वहां अपराधी बना करके 12 बोर के से 10,000 रुपए के बीच में बना करके लोगों को अन-डिमांड सप्लाई करते थे ये लगबग 21 बने और साथ बने और पूरी तमंचा फैक्टरी बनाने की आउजार के साथ पकड़ेगा हैं इन सभी के खिलाब पीडिक कारवाई की जा रही है अब इनको जेल भीड़ा जाए झाल